दोस्तो स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तो आज हम आपको सकाएंगे इस वीडियो में कि आपका जो घर में ये LED बलफ होता है इनिवर्टर का जो बलफ होता है जो आटोमेट की लाइट जाने पर आन हो जाता है और पीछे से टच करने पर क्या है कि हमारा रहा है बलफ चलने लग जाता है ठीक है तो आज हम इसी को रिपेर करेंगे दोस्तो इसमें प्रावलम यारी है कि ना तो ये डारेक्ट लाइट पर ये गलो हो रहा है और ना ही चार्जिंग पर चल रहा है तो हम सिरीज लैंप में इसको लगा के चेक करते हैं तो यह हलका आज ये गलो हो रहा है और ये ब्लिंक भी कर रहा है इसकी क्या प्रावलम है दोस्तो बहुत ही चोटी सी प्रावलम होती है दोस्तो और आप इस बलफ को अंजाने में फेक देते हो आज के बाद आप इस वीडियो को देखने के बाद इन ऐसे बलफ को नहीं फेकोगे दोस् में लगी भी है lighting emitting diode इसे कहते है led strip टाइप यह लगी भी है तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि इसमें हल्किसी आपकी Earth रह जाती है Miss voltage रह जाती है तो यह अल्किसी गुलोव अभी भी कर रहे हैं तो पूरा open कर ले दे और अंदर से भी आपको दिखा देते कि इसके अंदर क्या-क्या component लगे होते हैं और maximum जिनके खराब होने का हमें doubt होता है और हम उसे replace कर सकते हैं हम आपको वह भी बता देंगे और इसके fault को भी हम आपको इतने आसानी से बता देंगे कि आपको ऐसा लगेग ये इसके circuit है ये देखिए दोस्तों ये इसका circuit है जो inverter का circuit है तो यहाँ capacitor लगेवे पिले रंके आपको दिखाई दे रहे होगे दो ये capacitor तो अक्सर ये capacitor फूल जाते हैं इसके कारण भी ऐसी problem आ जाती है प्रन्तु इसमें ये capacitor नहीं फूल है ठीके दोस्तों ये capacitor को ध्यान स लगावा है LED का तो इसमें दोस्तों मैं आपको check करके दिखा देता हूं मैं इसको series supply देता हूं पहले फिर आपको दिखाता हूं तो हम इसके series लगा देंगे ठीके दोस्तों और एक wire का टूकडा ले लेंगे छोटा सा ये दिखिए इतना सा एक टूकडा ले लेना है आपने ही चेक करना दें हलके हलकी गलोग कर रही है जो हमारी supply की जो AC 220 बोल्ट पर जो हमारा बलब गलोग करता है तो वह वाली LED यहां हमारी हलकी सी जल रही है जो अंदर वाला पैनल बंद है वह मारा charging पर काम करता है तो यहां पर आपको एक काले रंगा निशान भी दिखाई दे देखे दोस्तों, यहाँ पर यह काले रंग का एक धबा भी इसमें दिखाई दे रहा है, तो दोस्तों इस LED को भी हम खराब मान सकते हैं, यदि यह खराब होगी, तो क्या हमारे जो LED होती है, वो सिरीज में जूड़ी होती है, तो आगे से आगे सप्लाई नहीं जा पाती, जि यह वाली LED है, यह वाली LED हमारी गलो बिल्कुल भी नहीं कर रही है, यह हलकी सी गलो करती है, फिर बंद हो जाती है, तो हमने वायर को ऐसे ले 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 ना है, वायर के टुकड़े को, यह दोस्तों ऐसे आपने इस वायर के टुकड़े को ले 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 ना है, और यहाँ हम जैस इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि जो यह LED जो हुने शॉर्ट सर्किट किये इसको निकाल लेना है किसी चीज से और फिर यहां पर इसे शॉर्ट कर देना है और फिर आपको मैं दिखाता हूं शॉर्ट करने के बाद दिखे मैंने इस LED को शॉर्ट कर दिया है तो मैं दिखाता हूँ तो जैसे हमने कोई लोई की चीज इसके पीछे लगाए तो मारा जो इन्वर्टर है वो काम करने लग गया मिस चार्जिंग पर यह बलब चलने लग रहा है मिस यह अच्छी तरह गलो कर रहा है तो इसी तरह से दोस्तों आप अपने किसी भी घर में LED बलफ को पड़े वे कोई भी LED बलफ है तो एक बार ट्राइ करके जरूर देख लेना क्योंकि कहीं बार तो सर्कीट की प्रॉबलम होती है उसके लिए भी मैं वीडियो बना दूँगा यदि आप हमें कहोगे कि आप वीडियो बनाओ इसके पूरे सर्कीट पे पूरे सर्कीट इसका बता दूँगा आपको यदि आप पूछो कि मुझे कमेंट करके तो वह भी दोस्तों पता दूँगा और दोस्तों आप इसी तरह से इसके LED जो बलफ होते हैं उनमें जातर प्रॉबलम नहीं आती है यही प्रॉबलम होती है दोस्तों LED बगेरा इसकी कहीं बार शोट ह हो जाती है मिन्स ओपन हो जाती है तो उसके कारण क्या होता है कि हमारा बलफ नहीं जलता और दोस्तों यदि आप सोल्डरिंग आरन बगेरा और कोई एमाजोन से इलेक्ट्रोनिक टूल्स का कोई प्रॉड़क्ट करेदना चाते हो तो मैं डिस्क्रप्शन में लिंक दे रह सकतुर वंट्वर्ओ नहीं में प्रॉड़क्त खान। Celt वत तो एमारा युच अप्रॉड़क्ற उलunu कर भा कर दो हिर एमारा और म डिस्क्रप्वर्वरमां जलता थे सव новых जापार दोनीकर शीरा दोस्तों गलता है जहीं। फेस्टूर्स सृस्त में आर दोने धेरेक्ट्य